नमस्कार दोस्तों, Vaishnavi Organic DAIRY FARM में आपका स्वागत है। आज मैं आपको कृमि नाशक प्रक्रिया के बारे में जानकारी दूंगा अथवा Deworming के बारे में। कृमि ये फेफड़े, श्वसन नली और आँख आदि में भी पाए जाते हैं या सूक्ष्म रूप से चले जाते हैं। कृमि पाचन तंत्र के अंदर रहकर उसके ऊतक द्रव या खून को चूसते हैं। फीता कृमि, गोल कृमि, ग्लूकस कृमि, तीन प्रकार के कृमि होते हैं। कृमि के संक्रमण के लक्षण: दूध उत्पादन में कमी, प्रजनन क्षमता में कमी, अधिक दुग्ध उत्पा-, दुर्गंध युक्त दस्त, निचले जबड़े में पानी भर जाना, व्यस्त व्यस्त व्यक्शता में देरी। रोकथाम: कृमिनाशक दवाई आयु वजन के अनुसार 10 से 15 दिन में प्रथम कृमिनाशक दवा देना चाहिए। 6 महीने तक हर महीने फिर बच्चे को कृमिनाशक दवा देनी चाहिए। 6 महीने से बड़े बच्चे या पशु को साल में 2 बार, बारिश के पहले और बारिश के बाद, मेरे तरफ से तो 3 बार कृमिनाशक दवा देना चाहिए, हर 3 महीने पे देना चाहिए। लक्षण कृमि का: कभी-कभी खूनी दस्त हो सकता है, दूध उत्पादन में कमी हो सकता है, दूध में दुर्गंध आ सकता है, गोबर में भी दुर्गंध आता है, गोबर में कीड़े घूमते हैं, दिखाई पड़ते हैं और जानवर खाना पीना छोड़ देता है। बहुत सारी चीज़ें हैं जिसके द्वारा आप पकड़ सकते हैं कि कृमि जो है आपके पशु के अंदर मौजूद है। कृमि का काम है जो भी आप खाना, जो न्यूट्रिशन जानवर को खिलाते हैं वो सारा न्यूट्रिशन कृमि, कृमि ले लेता है। हमको लगता है कि मेरा जानवर हेल्दी और स्वस्थ खाना खा रहा है, लेकिन जो पोषण खाने में से मिलता, मिलना चाहिए वो सारा पोषण कृमि खा जाता है। तो आप ये एक्सपर्ट नहीं कर सकते कि मेरा जानवर ये खाना खाने के बाद इतना दूध देगा, उत्पादन क्षमता में कमी होती है। कभी-कभी गाय के निचला जबड़ा में पानी भर जाता है और भी कृमि के लक्षण हैं। पतले दस्त हो जाते हैं, वो भी कृमि की निशानी है, पतला गोबर होना। कभी-कभी गाय के पास जाने के बाद पीठ पर हाथ घुमाने पर थोड़े बाल आते हैं तो ठीक है, अगर ज़्यादा बाल आता है तो कृमि पेट में है। ये एक निशानी है कि पेट में कृमि है। इसका इलाज हमको करना चाहिए। कृमि में क्या होता है, एक ही प्रकार के दवाई, बहुत सारे दवाई बाज़ार में मिलता है कृमि के मारने के लिए, लेकिन हम क्या करते हैं, एक ही प्रकार के दवाई देते रहते हैं। कृमि पेट में मरता नहीं है, वह राजा की तरह ज़िंदा रहता है। ये दवाई रोज़ खाता है, मेरा क्या होना है, कृमि जो है, कृमि सामना करने के लिए सक्षम हो जाता है। उस दवाई के पावर से लड़ने के लिए उसका पावर जो है और मजबूत हो जाता है कृमि का। फिर कोई भी दवाई दो कृमि नहीं मरेगा। हर साल और डेढ़ साल में कृमिनाशक दवाई चेंज करनी चाहिए, तभी ये दवाई कृमिनाशक दवा चेंज करने से लड़ने में सक्षम होता है। नई दवाई है तो काम करेगी, वरना नहीं करेगी। ऐसा डेयरी फार्मर को ऐसा नहीं सोचना चाहिए। आपको जो है कृमि के लिए कैलेंडर में लिख कर रखे कि छः महीना पहले मैंने ये दवाई दी थी, अगले छः महीना में दूसरी दवाई देना है और अगले छः महीना में दूसरी दवाई देना है। Thank you, धन्यवाद। Vaishnavi organic dairy farm. तो कुछ वाक्य अधूरे रह गए थे जिसे पूरा करना है। कैलेंडर में लिख के रखें कि कब पिछला Deworming किया था और फिर अगला कब करना है और दवाई को कौन सी दवाई दी थी और अगली बार कौन सी दवाई देना है। दोस्तों, अगर जिस किसान के पास या डेयरी फार्मर के पास पैसे की कमी है, वो नीम के पत्ता हर 10 से 15 दिनों में गाय को एक से दो मुट्ठी खिलाने से इस प्रॉब्लम से छुटकारा हो जाता है। साथ ही दोस्तों, गंदी सड़ी गली घासें या गंदे जगह से जो घास काट के लाते हैं, अगर हरा चारा का ठीक से उत्पादन नहीं करने से वो घास के माध्यम से कीड़े जो पेट के अंदर बड़ी ही आसानी से चले जाते हैं और वही कीड़े जो है पेट में बहुत सारे कीड़ों को उत्पन्न करके और गायों को कमज़ोर बना देती है, जिससे कि आपको Deworming करने की ज़रूरत पड़ती है। तो दो चार चीज़ों का ध्यान रखें। कृमि के खिलाफ ये शेड्यूल याद रखना ज़रूरी है और दवाई को टाइम से चेंज करें। Thank you, धन्यवाद। Vaishnavi organic.